जैसे निंडर, मेरा माम है कोमद, मैं वारंगरभाल महाराश्ट शुस्यूद, जैसे कि सबको ही पीजा, बर्गर ये सब चीजे पसंद है और आज हम बनाने वाले हैं जैन, यम्मी, चीजी माकरोनी पास्ता, तो चलिए हम इंक्रीडियन्स देखते हैं, तो जैसे कि हम पास्त जैसे कि आउडर, मिल्क, मैदा, मैदा मैने दो स्पून लिये है, ऑईल, नमक, पिंच ओफ नमक, और चिली फ्लेक्स, चिली फ्लेक्स आपके स्पाइसिनस के साब से आप ले सकते हैं, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, बनाना तो कैप्सिकम हमें कट करना है पहले, तो तो हमेें कुछ इस तरह से कैप्सिकम को चॉप करना है, आप साइससाइस आप देख सकते हैं, करसी हason है इसकी साईस, तो चली हम स्टार्ट करते हैं तो हमें पास्ता पॉल करने के लिए, पहले मैंने कड्हाई में पानी को गरम करने के लिए रख दिया है, फिर इसके में थोड़ा सा नमक और ओउटर मैं बीन डाल रही हूं और अंत अब नमक दाले ठाट में अ में थोड़ा सा पहल इस लिए पास्ता दाल सकती एक दम धीरे पास्ता बाला क्योंकि पानी गर्म है आपका आप देख सकते हैं, बबल्स भी आना शुरू हो गया है, मैंना पानी बॉल है हमारा आप पास्ता की कॉंटिटी और सारे इंक्रीडियन्स की भी कॉंटिटी अपने जितने लोग खाने वाले उसे साब-साब ले सकते हैं तो अभी पास्ता हमारे हम सेवन मिन उसके लिए पास्ता को बॉल करने के लिए रख देते हैं तो अभी हमें कॉंट भी बॉल करना है तो पहले माने एक इसमें पानी करने के लिए रखाया और उसमें थोड़ा से शुगर दाला है शुगर से कैसा है कॉंट में स्वीटने साता तो अब हम थोड़ा उसमें कौन दालेंगे और इसे भी हम तू टू थी मिनट्स के लिए बॉल करने के रखेंगे अब देख सकते हैं तो अब देख सकते हैं तो हमारा पास्ता भी बॉल हो चुका है अब हम चेक करने के लिए हम यह पास्ता को कट करना होगा तो हम स्पून से कट करके देखते हैं आप देख सकते हैं यह पास्ता कट हो रहा है यह देखिए तो हमारा पास्ता बॉल हो चुका है और हमने हमारा कौन भी बॉल करलीया है तो पास्ता अब हम चान लेते हैं इसके नीचे मैंने एक पतीला भी रख लिया है ताकि गरम पानी नीचे पेशिंग में ड्रिकली ना पास्ता को चान देते हैं अब पीज ध्यान देना जब तक पास्ता प्रॉपरली सौफ नी होता और कट नी होता जब तक उबलने देना क्योंकि बाद में खाने में फिर बिल्कुल भी अच्छे नी लगेंगे अभी पास्ता होई होने के बाद उसमें थोड़ा से थंडा पानी ताकि फाट साड़ लिए प्रॉपरली हो जाए अब गरम उसका जो राए रहा रहा को नवरन हो जाएगा तभी हमारा अब में स्बज이 यां हमारी मिक्स करनी है तो फिर थोड़ा सा हमने पैन में ने पर-पैन को पर दढ़ने के लिए conquest था थिर फोड़ा सा बटर यांकि तब हमारी सब्जी अदाने में लेटी बेस, कॉन, और क्याची तब, तब हम इसको अच्छा से मिस्टा लेंगे, तक वो बटर में प्रॉपरगी मिक्स हो जाए अब कोई और सब्जी दालना से आते हो आपके उपर हैं गाल सते हैं और आप सब्जी की कॉंटिटी भी उतनी ही रहना जितना पास्का बना रहे हो आप देख सकते हैं प्रॉपरली वो मिक्स हो चुका है बटर के साथ अब कोई और सब्जी दालना चाहते हो आपके उपर हैं बाल सकते हैं और आप सब्जी की कॉंटिटी भी उतनी ही रहना जितना पास्का बना रहे हो अब देख सकते हैं प्रॉपरली वो मिक्स हो चुका है बटर के साथ हमारे सारे मेज़िटिटल्स अब हम स्टैंसे से निकाल लेते हैं हमारे सब्जीया सारी हो गई थी अभी हम पास्ता सॉस बनाते हैं तो आपस हम बटर दालेंगे पान पे अब बटर के थोड़ा हम प्रावी खोने रहे हैं फिर अभी हमें हमारा मैदा था धीरे-धीरे मैदा दाना है तो कि जब मैदा बटर में आता है वह बहुत खिक बच जाता है अब हम इसे मिक्स करेंगे आप देख सकते उसकी कैसा हो रहा है वह थोड़ा सो और एक दम थोड़ा दालना ज्यादा मैदा भी ना दाने बटर में तरके फिर बालने वह बहुत ही हो जाएगा और आपको जब मिक्स करोगे उसमें जब मिक दालोगे तो वह बहुत यह हो जाएगा अब इसमें दियेगे लिए हम मुल्ट दालेंगे इसे अच्छे से मिक्स कर लीजे ताप्स कोई लंज न रहे काट न रहे अब ही वो चीजी होई के लिए हम थोड़ा सा चीज भी इसमें ग्रेट कर सकते हैं अब पास्ता में यह सॉस में दालीए पहले कि बाद में ग्रेटर में दालीए तुरू भी चलेगा अगर इसमें दाली तो पर मुझे चीजी पास्ता बहुत पसंद है इसलिए मैं दाल रहे हूं अब देख सकते हैं चीज दालने के बाद कितना क्रीमी हो गया है यह तो अभी हम हमारा पास्ता सॉस रेडी है अभी हम हमारे वेजटेबिल और पास्ता दालें तो पहले हम वेजटेबिल सालेंगे इसे प्रॉपली मिक्स कर लीजे और अगर ज्यादा हाई रहा फ्रीम तो सब्चिया थोड़ी यह भी हो सकती है अभी हम हमारे पास्ता दालेंगे हमने पास्ता भी दाल दिया है और आप देख सकते हैं मिक्स कर रहे हैं अभी हमें कितना चीज भी अगरा है ओ वाउ आप सॉल्ट अपने स्वाध अनुसार दाल स करें और जैसे कि सब कहते हैं कि पेट का रास्ता आखों से होता है तो आप बनाते तो हो पर प्रेजंटेबल दिश शुट बी प्रेजंटेबल तो डिश भी हमारी वैसी बननी चाहिए बिखने में अभी हम इसमें थोड़ा सा ब्लाक पेपर पावडर दालेंगे एक दिम थ दोड़ा और चिली फिलिक्स साइसे किसाब से और स्पून में और चीज अगर आपको चीज उपर जहिए तब चीज गेट कर सकते हैं तो मुझे तो चीज बहुत पसन है कि मैं चीज ऑवियसल गेट करूंगे तो यह रहा हमारा पास्ता आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा हो यह रहा हमारा पास्ता और अगर आपको यह अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करना थैंक्यू